हेलो गाइस, आज की जो वीडियो है वो बेसिकली हम अपनी Degree कब तक कंप्लीट कर सकते हैं और क्या नाम है, अगर हम कॉलेज लेफ़्ट करते हैं, किसी कोर्स को छोड़कर चले जाते हैं तो कब तक हम उस कॉलेज में और उस कोर्स में Re-enter हो सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी मैं बात करूँगा। और ये जो मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ डीयू की नहीं, बल्कि जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी, स्टेट यूनिवर्सिटी जो यूजीसी के अंदर आती है, मैं सब यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, कॉलेजेस की बात कर रहा हूँ जो यूजीसी के अंदर आती हैं, चाहे वो डीयू हो, जेएनयू हो, जामिया हो, एएमयू हो, जितनी भी यूनिवर्सिटी है, ठीक है। तो मैं यहाँ बेसिकली बात कर लेता हूँ। ये जो है यूजीसीएफ का ड्राफ्ट है, आप यूजीसी की ऑफिशियल वेबसाइट से इसे डाउनलोड भी करके पढ़ सकते हो। तो मैं पेज नंबर नौ की तरफ आता हूँ। तो बेसिकली जो है ये पेज नंबर नौ है, इसमें यूजी सर्टिफिकेट और यूजी डिप्लोमा की बात की गई है। देखो मैं समझा देता हूँ मतलब क्या है। बेसिकली अगर आप देखो कॉलेज एक साल के बाद छोड़कर जाते हो तो आ, आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। फॉर एग्जांपल आप बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस में एनरोल हुए, लेकिन आपका किसी रीज़न की वजह से आपने कॉलेज ड्रॉप कर दिया, उस Degree को ड्रॉप कर दिया, तो आपको उससे Degree नहीं मिलेगी, बल्कि आपको एक सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा। बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस का एक सर्टिफिकेट आपको एक साल बाद दे दिया जाएगा, ठीक है, दे दिया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप ड्रॉप कर देते हो तो उस ड्रॉप, फॉर एग्जांपल आपने 2022 में एडमिशन लिया, 2023 में आप कॉलेज छोड़ देते हो, बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस छोड़ के चले जाते हो, तो अब उस प्रोग्राम में कब Re-enter हो सकते हो? जो आप Re-enter है वो थ्री ईयर के अंदर हो सकते हो। आपने 2023 में छोड़ा, 2026 से पहले पहले आपको उस प्रोग्राम में Re-enter होना पड़ेगा। और दूसरी चीज़, अब यही सेम रूल यूजी डिप्लोमा पे होता है। फॉर एग्जांपल आपने यूजी डिप्लोमा, फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ, आपने 2022 में एडमिशन लिया, अब आपने 2024 में कॉलेज छोड़ा, कुछ रीज़न हो सकते हैं, आपके रीज़न है बेसिकली वो, ठीक है। कुछ बच्चों की फाइनेंशियल प्रॉब्लम होती है बेसिकली, इस वजह से कॉलेज ड्रॉप कर देते हैं, या आपका कोई निजी अपना पर्सनल ओपिनियन हो सकता है, कुछ भी, ठीक है। तो आप 2024 में कॉलेज छोड़ते हो, 2022 में एडमिशन लेते हो, 24 में कॉलेज छोड़ देते हो, तो यहाँ पे अब आपको डिप्लोमा दे दिया जाएगी, diploma BA honours political science diploma की आपको दिया जाएगा, ठीक है। Degree नहीं दी जाएगी, डिप्लोमा दिया जाएगा, ठीक है, दो साल का। अब यहाँ पे अब उस कोर्स के अंदर दोबारा आपको एनरोल होना है तो आपको तीन साल के अंदर एनरोल होना पड़ेगा, यानी वही सेम रूल है, 2024 में छोड़ते हो तो 2027 से पहले पहले आपको वहाँ से कंटिन्यू करना पड़ेगा। पहले क्या होता था कि अगर आपने कॉलेज छोड़ दिया तो दोबारा से आपको रिकंटिन्यू दोबारा फर्स्ट ईयर से करना पड़ता था, लेकिन अगर आपको डिप्लोमा दे दिया जाएगा फिर आप डिप्लोमा के बिहाफ पर उसे Re-enter होकर वहीं से पढ़ाई स्टार्ट करोगे डिप्लोमा के बाद से, ठीक है। तो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बाकी एक मैं अपडेट और दे दूं यहाँ पे, आप अपनी Degree कब तक कंप्लीट कर सकते हो, जो बेसिक सवाल था। पहले यूजीसी की गाइडलाइंस थी कि आप सिक्स ईयर तक, जो डीयू में भी था, सिक्स ईयर तक आप लोग अपनी Degree कंप्लीट कर सकते हो, लेकिन अब जो है ये सेवन ईयर हो गया, आप लोग देख सकते हो है the degree program within period of seven year, देखो यहाँ लिखा भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा।
तो सात साल से पहले आप लोग क्या नाम है अपनी Degree कंप्लीट कर सकते हो। अब चाहे आपकी उसमें बैक आई हो, बैक के पेपर भी होते हैं, ठीक है, काफ़ी बच्चों की बैक आ जाती है, चौथे लास्ट ईयर में बैक आ जाती है। फॉर एग्जांपल आपको चौथे ईयर में बैक आ गई तो आप बैक के पेपर जो है सेवन ईयर तक कंप्लीट कर सकते हो अपनी फाइनल Degree, उसके बाद आप कंप्लीट नहीं कर सकते, ठीक है। तो यही एक अपडेट थी। बाकी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझसे इंस्टा पे पूछ सकते हो। इंस्टा आईडी आपको यहाँ विजिबल हो रही होगी स्क्रीन पर और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।